studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों साउथ अमेरिका के वेस्टर्न साइड में अगर आप देखेंगे एक देश है जिसका नाम है Peru और इसकी जो कैपिटल है वो है लीमा और ये कई सारे बाकी देशों के साथ बाउंड्री शेयर करता है, ये सभी आप देख सकते हो। सबसे बड़ी बाउंड्री इसकी ब्राजील के साथ शेयर होती है जैसा कि आप देख सकते हैं। लेकिन ये जो देश है Peru, उनको इमरजेंसी लगानी पड़ी है, हेल्थ इमरजेंसी। और ये क्यों हुआ है? बिकॉज वहां पर एक सिंड्रोम, एक डिजीज फैल रहा है तेजी से, जिसकी वजह से कुछ लोगों की मृत्यु भी हुई है और इसका नाम है guillain-Barré syndrome. जी हाँ, इसका नाम थोड़ा ध्यान से देखिएगा, प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा गलत हो सकता है, लेकिन इसका जो प्रोनाउंसिएशन होगा वो होगा guillain-Barré syndrome. तो यहां पर अगेन आप देख पाएंगे न्यूज में, Peru declares health emergency after surge in Guillain-Barré syndrome cases. तो इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा और अब आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसको ध्यान से देखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की preparation कर रहे हैं और प्रीलिम से लेकर Interview तक की तैयारी करना चाहते हैं, तो कल तक आपके पास समय है। studyiq का ये जो तीन लाइव बैच स्टार्ट हुआ है अभी अभी, that is pure English, pure Hindi और इंग्लिश बैच, उसको आप सिंपली ज्वाइन कर सकते हो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर, या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिएगा कोड अंकित लाइव, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। ध्यान रखिए इस बैचेस के अंदर कुछ भी और लेने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सब कुछ आपको इस बैच में मिलेगा, पर्सनल मेंटर, वीकली टेस्ट वगैरह हो गया, सब कुछ। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, Peru ने मंडे को नब्बे दिन का नेशनल हेल्थ इमरजेंसी यहां पर डिक्लेयर कर दिया, क्योंकि वहां पर जैसा कि मैंने बताया कि ये एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, एक रेयर न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर जिसका नाम है guillain-Barré syndrome, ये बहुत तेजी से इसके केसेस फैल रहे थे, जिसकी वजह से Peru को यह कदम लेना पड़ गया। यहां पर आप देख सकते हो, बताया जा रहा है कि अनयूजुअली लगभग एक सौ पैंसठ केसेस अभी उस देश के अंदर आए हैं, जिसमें ऑलरेडी चार लोगों की मृत्यु हो चुकी है। पहले अगर आप देखोगे तो सत्ताईस जून को, अभी जस्ट तेरह चौदह दिन पहले ही Peru ने यहां पर एपिडेमियोलॉजिकल अलर्ट जारी किया था ताकि इसका जो प्रिवेंशन है उसको इंटेंसिफाई किया जा सके, यहां पर जो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है उसके रिस्पॉन्स में कड़ा कदम लिया जा सके। लेकिन चीजें कंट्रोल में नहीं आ रही थी। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो फिफ्थ ऑफ जून को वहां के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने प्रेसिडेंट को अपील किया कि प्लीज आप हेल्थ इमरजेंसी लगाइए, अदरवाइज सिचुएशन बहुत ज्यादा बदतर होती जा रही है। तो क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि आखिरकार ये है, ये सिंड्रोम है क्या? What is Guillain-Barré syndrome? देखो, बताया जा रहा है कि ये काफी रेयर होता है, एक तो आपको ध्यान रखना है। फिर दूसरा, ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर आप सबको पता होना चाहिए। इस केस में क्या होता है कि आपके शरीर में जो इम्यून सिस्टम है वो गलत तरीके से जो आपका हेल्दी सेल है उसको खत्म करता रहता है। देखो, इम्यून सिस्टम मेनली क्या काम आता है, हमारे बॉडी को हेल्थ हेल्दी रखने में, स्वस्थ रखने में काम आता है, स्ट्रांग रखने में काम आता है, और जो शरीर के जो खराब सेल्स हैं उसको वो हटाता रहता है। लेकिन इस केस में क्या होता है, ऑटो इम्यून डिजीज में यहां पर जो आपके अच्छे सेल्स हैं, आप सोच के देखिए हमारी बॉडी अल्टीमेटली बनी कैसे है, ट्रिलियंस ऑफ सेल्स से बनी है हमारी बॉडी। तो अगर हमारी हेल्दी हेल्दी सेल्स को ये खत्म करता रहेगा तो हमारी बॉडी इस तरह से खत्म हो जाएगी। तो इसी की वजह से ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जो आपको ध्यान में रखना है। ये बेसिकली क्या करता है कि जो हमारा नर्व्स है उसको अटैक करता है। हमारे ब्रेन के आउटर साइड में जो ब्रेन होता है ना, उसके जो बाहरी हिस्से में जितने भी नर्व्स वगैरह होते हैं उसके ऊपर ये अटैक करना स्टार्ट करता है और उसको नष्ट करता रहता है। एंड यूजुअली अगर आप देखोगे यहां पर जो कई सारे प्रॉब्लम्स हैं, चीजें हैं, वो आपके आपके हाथ में और लेग से स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाती हैं। और कई सारे सीवियर केसेस में पर्सन पैरालिसिस पैरालाइज भी हो जाता है। मतलब जो पैरों में पैरालिसिस वगैरह कई बार आपने देखा होगा, बॉडी में जो पैरालाइज हो जाते हैं ना इंसान, मूव नहीं करता है उनके बॉडी, कुछ वैसा सिचुएशन इसके अंदर आ जाता है। ये जो सिंड्रोम है बताया जाता है कि ज्यादातर अडल्ट्स और मेल्स के अंदर होता है, अडल्ट और मेल्स के अंदर, लेकिन ये सभी एज ग्रुप में फैल सकता है, कोई इसमें रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। ऑल्दो अभी तक मैं आपको बता दूं ये जो Guillain-Barré Syndrome है इसका एग्जैक्ट कॉज पता नहीं है, मतलब कि एग्जैक्टली ये होता कैसे ये नहीं पता, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा बताया जाता है कि it is often triggered by infection infections. और कौन सा इंफेक्शन ज्यादातर बोला जाता है कि एक बैक्टीरियम है जिसका नाम है कैम्पिलोबैक्टर जेजुनी, ठीक है, इसकी वजह से कहीं ना कहीं ये जो Guillain-Barré Syndrome है वो शायद होता होगा। इसके अलावा और भी कई सारे ट्रिगर हो सकते हैं, कई सारे इन्फ्लुएंजा वायरस हो गया, जैसे कि कोविड नाइनटीन वायरस की वजह से भी हो सकता है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, अगर कोई पर्सन ने रिसेंटली कोई सर्जरी कराई है या फिर रिसेंटली कोई वैक्सीनेशन लिया है तो हो सकता है, देखिए Peru के अंदर हो सकता है शायद ये जो भी कोविड नाइनटीन वैक्सीन लगी है वो भी एक कारण बन सकते हैं, ठीक है। तो कई वजह हो सकती हैं, लेकिन एग्जैक्ट जो कॉज जैसा मैंने आपको बताया इसके बारे में नहीं पता। फिर क्वेश्चन ये है कि इसके symptoms क्या हैं, मतलब कैसे पता चलता रहता है कि हाँ शायद इस पर्सन को ये Guillain-Barré Syndrome होगा। तो मैं आपको बताऊं तो National Institute of Neurological Disorder and Stroke, उनका कहना है कि जो सबसे कॉमन सिम्टम है इस सिंड्रोम का वो है वीकनेस, मतलब इंसान को काफी ज्यादा वीकनेस होती है। सबसे पहले नोटिस जो है बताया जाता है कि अगर मान लो कोई पर्सन स्टेयर चढ़ रहा है, मतलब सीढ़ी चढ़ रहा है, ठीक है, या फिर वॉक कर रहा है, तो उस केस में उसको वीकनेस बहुत ज्यादा फील होती है, वो कर नहीं पाता है। और इनफैक्ट जो हम ब्रीथ करते हैं ना, तो ब्रीथिंग में जो हमारे मसल्स कंट्रोल करते हैं, तो वो मसल्स भी एक पॉइंट पर आकर कहीं ना कहीं वीक हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें ब्रीथिंग के लिए भी कोई ना कोई मशीन चाहिए होती है, तब हम ब्रीथ कर पाते हैं। ये प्रॉब्लम होती है। ज्यादातर पीपल में जो वीकनेस है, सबसे ज्यादा जो वीकनेस है वो symptoms अपीयर होने के पहले दो हफ्ते में दिखाई देता है। विद इन फर्स्ट टू वीक्स अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा वीकनेस दिखाई देगा। और सिंस जो नर्व्स हैं वो लगातार डैमेज होते रहते हैं तो कहीं ना कहीं यहां पर जो हमारे बॉडी का फंक्शन है, क्योंकि हमारी बॉडी अल्टीमेटली कैसे वर्क करती है, ब्रेन से ही वर्क करती है, जो भी वहां से ऑर्डर आता है वहीं ब्रेन से हमारी पूरी बॉडी वर्क करेगी। लेकिन अगर वो नर्व सेल ही खत्म होते रहेंगे तो हमारी बॉडी एबनॉर्मली काम करने लगेगी, सही तरीके से काम नहीं करती, अलग-अलग प्रकार की चीजें होती हैं। और इस कंडीशन को कहा जाता है पैरेस्थीसियस, ठीक है। एंड इसकी वजह से कई बार ऐसा भी महसूस होता है कि हमारे स्किन के अंदर कोई इंसेक्ट चल रहा है, मतलब बॉडी का जो जैसे पैर हो गया, हाथ हो गया, पीठ हो गया, मतलब हमें लगेगा कि हमारे स्किन के अंदर कोई इंसेक्ट है जो कि रेंग रहा है और हमें यहाँ पर काफ़ी तकलीफ होती है। तो इस तरह के भी symptoms देखने को मिलते हैं। फिर इसके अलावा आप देख सकते हो बाकी भी कई प्रकार के symptoms हैं, आई मसल्स और विजन में डिफिकल्टी होती है, खाने में डिफिकल्टी होती है, च्यूइंग में डिफिकल्टी होती है, नी, नीड, नीडल जैसे कोई घोप रहा हो हमारे शरीर में, ऐसा सेंसेशन होता है, बॉडी पेन बहुत सीवियर हो सकता है, हार्ट बीट भी सही तरीके से काम नहीं करती और डाइजेशन में भी प्रॉब्लम आ सकती है। अब ये तो सारी चीजें हो गई। अब अब क्वेश्चन ये है कि क्या इसका कोई डायग्नोसिस है, मतलब कि हमें अगर मान लो हम कहीं कोई प्रॉब्लम है, अगर मान लो हमारे आंख में कोई दिक्कत है तो हम आंख वाले डॉक्टर के पास जाएंगे, वो हमारा कुछ ना कुछ इलाज करेगा। तो यहां पर क्या इसका कोई डायग्नोसिस है, मतलब हमें कोई टेस्ट करा सकते हैं जिससे हमें ये पता चल सके। देखो यहां पर कोई स्पेसिफिक इसका टेस्ट नहीं है, लेकिन ज्यादातर केसेस में इसके जो symptoms मैंने आपको बताए इतने सारे, उन symptoms को ध्यान में रखते हुए ये अंदाजा लगाया जाता है कि इस पर्सन को Guillain जो बारे syndrome है वो शायद हुआ होगा। फिर इसके अलावा और भी कई सारे टेस्ट किए जाते हैं, जैसे स्पाइनल टैप हो गया, इलेक्ट्रोमायोग्राफी हो गया। ये टेस्ट इसलिए किए जाते हैं कि कहीं पर्सन को कोई दूसरा डिजीज तो नहीं है। तो मान लो अगर उस पर्सन को बाकी डिजीज नहीं है और इस तरह के symptoms दिखाई दे रहे हैं तो उस केस में अंदाजा लगाया जाता है कि हाँ उसको Guillain-Barré syndrome हुआ होगा। अब क्वेश्चन ये है कि क्या इसका कोई ट्रीटमेंट है। मान लो किसी को पता चल गया कि हाँ उस पर्सन को जीबीएस है, Guillain-Barré syndrome, उस केस में क्या उसको कोई ट्रीटमेंट है? देखो अभी तक मैं आपको बता दूं अगेन इसका कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन हाँ ऑलरेडी जो ट्रीटमेंट अवेलेबल है मोस्ट कॉमनली बताया जाता है कि इसके अंदर इंट्रावेनस इम्यूनोग्लोबुलिन ये प्रोवाइड किया जाता है। ये बेसिकली क्या है कि जो डोनेट करते हैं ना ब्लड, ब्लड डोनेटेड होता है, उसमें से उसको निकाला जाता है, आईवीआईजी इसको कहा जाता है, और ये ब्लड के अंदर पाया जाता है। और वही क्या करता है कि एक प्रकार से हेल्दी एंटीबॉडीज रखता है और हेल्दी एंटीबॉडीज हमारे शरीर में दिया जाता है ताकि ये हमारे इम्यून सिस्टम को ठीक कर सके और जिस तरह से हमारे बॉडी में सेल्स को नष्ट किया जा रहा है, हेल्दी सेल्स को, वो यहां पर ना हो सके। So this helps calm down, calm down the immune system attack on nerves. और एक और ट्रीटमेंट होता है दैट इज प्लाज्मा एक्सचेंज. आपको याद ही होगा कोविड नाइनटीन के समय स्टार्टिंग में काफी ज्यादा इसकी चर्चा हुई थी प्लाज्मा एक्सचेंज की। तो अगेन बॉडी ब्लड के अंदर जो है एक लिक्विड पार्ट जो होता है वो प्लाज्मा होता है, तो वो भी यहां पर प्रोवाइड किया जाता है। ज्यादातर पेशेंट्स मैं आपको बता दूं कुछ ही हफ्तों या फिर महीने के अंदर यहां पर ठीक हो जाते हैं, लेकिन कुछ केस में जो symptoms हैं वो कई समय तक रहते हैं, लगातार रहते हैं, जैसे muscle weakness, difficulty in walking, और कई केसेस में जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो पर्सन है वो पैरालिसिस, पैरालाइज भी हो सकता है, इस तरह की भी चीज़ हो जाती हैं। और जैसे Peru के अंदर आपको देखने को मिला, यहाँ पर कुछ लोगों की मृत्यु भी हो गई। लेकिन मैं आपको बता दूं यहाँ पर किसी भी प्रकार का वैक्सीन नहीं है। देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि ये जो जीबीएस है, guillain-Barré syndrome, इसका एक कारण वैक्सीन भी हो सकता है। मतलब अगर किसी को वैक्सीन लगा होगा तो उसकी वजह से भी हमारी इम्यून सिस्टम इंपैक्ट हुई होगी और इसकी वजह से ये सिंड्रोम दिख सकता है। तो इसी की वजह से यहाँ पर कोई वैक्सीन दिया नहीं जाता। फिर कंक्लूजन ये निकलता है, देखो Peru के जो प्रेसिडेंट हैं दीना, उन्होंने 3.27 मिलियन डॉलर एलोकेट किया है ताकि इससे निपटा जा सके। फर्दर कई सारे अरेंजमेंट लगाए जा रहे हैं ताकि लोगों को, पेशेंट्स को एयर ट्रांसपोर्ट किया जा सके। देखते हैं क्या होता है, but just pray for Peru कि वहां पर सब कुछ जल्दी ठीक हो जाए। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो जो रेबीज डिजीज है वो कौन से चीज की वजह से होती है? यहां पर क्या वायरस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया किसकी वजह से होती है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, कोई भी बैच लेना हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।